तो welcome back दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो सामने आप जो दोनों बाइक देख रहे हो तो उनमें से एक है splendor plus xtec version 2.0 और एक भाई हमारी प्यारी splendor plus xtec जो कि भाई हमारे पास है, बिल्कुल ब्लू कलर में यही वाला मॉडल मौजूद है हमारे पास। अगर मोटा मोटा चेंजेस की बात करें तो splendor plus xtec version 2.0 में जो इसकी DRL है वो पूरी तरह से चेंज की गई है। आप देख सकते हैं सामने कि न्यू बाइक में देखिए कि DRL कितनी चेंज करी गई है और headlight कितनी चेंज करी गई है। पुराने में देखिए DRL ऐसे ऊपर ऊपर थी, लेकिन इसमें headlight में देखिए आपको अलग अलग से भाई साइड साइड में एल शेप में भाई यहाँ पे DRL देखने को मिली है। जैसे ही आप इग्निशन ऑन करोगे दोनों चल जाएंगी और बीच में इसको डिवाइड किया गया है, यानी कि एस शेप में हीरो ने अपनी ब्रांडिंग की तरह से कर दी गई है। Pass in pass out switch दिया गया है। तो ये भाई इसकी headlight में मोटा मोटा चेंज किया गया है जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। और जो पुरानी वाली होती उसमें भाई नॉर्मल ही headlight इसकी रखी गई है विद हेलोजन बल्ब, लेकिन न्यू वाली जो DRL और headlight दी गई है xtec 2.0 में भाई उसमें सारा का सारा LED setup किया गया है सामने। इसके साथ ही आप अगर इसके नीचे से आप देखोगे तो इस headlight के नीचे आपको इसको एडजस्ट करने वाला भी फीचर देखने को मिलेगा, मतलब कि आप ये नट खोल कर इसको headlight को आगे पीछे भी कर सकते हो, इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। साथ ही साथ ये फीचर भाई जो पुरानी वाली xtec है उसमें देखने को नहीं मिला था, ये न्यू वर्जन 2.0 में ही देखने को मिला था। और अगर भाई दूसरा चेंजेस की जो बात करें तो वो इसके मीटर पे आप देख लीजिए, जो पुरानी splendor xtec है उसका भाई मीटर कुछ नॉर्मल इस तरह से भाई रहने वाला था, लेकिन जो न्यू वाली जो splendor xtec version 2.0 आई है उसके मीटर में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किया गया है। आप देख लीजिए ये वाला हिस्सा जो ये रहता है इग्निशन के पास वाला, ये पूरा चेंज किया गया है। और इस पर भाई हीरो की ब्रांडिंग जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है उस तरह से भाई हीरो की ब्रांडिंग भी देखने को मिल रही है, ठीक है। जो पुरानी वाली splendor xtec थी उसमें हीरो को ब्रांडिंग नहीं थी, खाली सिर्फ नट्स कटे हुए थे हैंडल समेत, और भाई ये वाला हिस्सा भी देखने को नहीं मिल रहा था। तो मीटर में इतना सब कुछ चेंज किया गया है। और अगर वहीं मीटर की बात करें तो मीटर में कुछ खास चेंजेस नहीं है, मीटर में वही सारे फीचर्स हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह आपको मिलेगी और भाई मेल फंक्शन लाइट मिलेगी और इंजन कट फीचर मिलेगा साइड स्टैंड से, बाकी सब वही फीचर रहने वाला है, ट्रिप ए ट्रिप बी वगैरह। तो मीटर में कुछ खास देखने लायक नहीं है, लेकिन जो बॉडी लाइन चेंज करी गई है वो देख सकते हैं आप। दोनों ही गाड़ियों के भाई ग्राफिक्स वगैरह को काफ़ी ही बढ़िया प्रोवाइड करे गए हैं, लेकिन जो 2. वर्जन आया है उसका ग्राफिक्स बहुत सूट कर रहा है उस बाइक पे, ठीक है। दोनों के अगर बात करें तो हैज़ार्ड फ्लैशर दिया गया है इस 2.0 में, जबकि splendor xtec में हैज़ार्ड फ्लैशर नहीं था, उसमें अलग से लगाने पड़ते थे। आपको भाई स्विच दिखाई दे रहा होगा, हैज़ार्ड फ्लैशर का ये अलग से स्विच दिया गया है इंटीग्रेटेड, ठीक है। इसको दबाओगे तो भाई इसमें आपको पूरे के पूरे चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। अगर आप इस स्विच को दबाते हो तो आपके चार के चार जो बाइक के हैज़ार्ड फ्लैशर्स हैं वो एक साथ एक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है। आपको इसमें अदर कोई पैटर्न देखने को नहीं मिलेगा। और इसमें पासिंग स्विच देखने को मिल रहा है splendor xtec version 2.0 में, जो कि भाई xtec में काफ़ी बड़ी कमी थी, भाई पासिंग स्विच देना चाहिए था, पुराने में नहीं है। देख लीजिए आप पासिंग स्विच से इसकी DRL इस तरह से headlight कुछ डिम अप डिम कर सकते हो, इंडिकेटर दिए गए हैं, टर्न राइट लेफ्ट वगैरह और डिम ऑन डिम ऑफ, और भाई हॉर्न का फीचर दिया गया है। और अगर आपको साथ में बताएं तो i3S का भाई बटन कितना बढ़िया चेंज किया गया है और जो सेल्फ बटन है वो भी चेंज किया गया है। और पुरानी वाली splendor xtec में देखिए तो भाई नॉर्मल ही दिया गया था, इसमें कोई ख़ास चेंज नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो कि आपको दोनों बाइक्स में भाई देखने को मिल रहे हैं। और भाई दूसरा मोटा मोटा चेंजेस आप देख लीजिए दोनों बाइक का जो यूटिलिटी बॉक्स है उसमें किया गया है, ठीक है। तो देख लीजिए जो नई जो बाइक है splendor plus xtec version 2.0 उसका यूटिलिटी बॉक्स पे देख लीजिए FI कुछ ऐसा लिखा रहता था। पुरानी वाले पे यूटिलिटी बॉक्स पे देख लीजिए पावर स्ट्रैट और FI जो फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम है कुछ ऐसा लिखा था। दोनों का भाई क्वालिटी प्रीमियमनेस कितना भाई अलग किया गया है, साफ साफ चेंज देखने को मिल रहा है। और अगर आपको न्यू वाली splendor वर्जन 2.0 का अगर यूटिलिटी बॉक्स खोल के दिखाएं तो देखिए कितनी ईजिली खुल जाता है, बस चाबी घुमानी है, ऊपर से नीचे खुल गया बड़े ईजिली। इसे कोई भी खोल सकता है आसानी से, बच्चा, छोटे से छोटा बच्चा, बड़े से बड़ा आदमी आसानी से खुलता है। लेकिन जो पुरानी वाली है उसका यूटिलिटी बॉक्स अगर आप लोग खोलोगे तो भाई ईजिली नहीं खुलता था, भाई बड़ों के लिए खोलना मुश्किल हो जाता था, तो बच्चे तो दूर की बात है। देख लीजिए ये साइड से कुछ ऐसे खुलता था और भाई खोलने पे खटाक की आवाज़ आती है, जैसा लगता है जैसे कि ये टूट गया हो, ठीक है। तो भाई ये यूटिलिटी बॉक्स का ये काफ़ी चेंज बढ़िया किया गया है। और अगर साइड के पैनलों की बात करें तो जहां आपको splendor plus xtec देखने को मिलता था पुरानी वाले में, वहीं यहाँ पर आपको splendor plus xtec version 2.0 देखने को मिल रहा है। पुरानी वाले में सिर्फ साइड पैनल में splendor plus xtec लिखा ही देखने को मिलता था ऐसा। तो ये मोटा मोटा चेंजेस किया गया है। और दूसरा अलग से जो मोटा मोटा चेंजेस किया गया वो ये है कि आपको जो इनके मिरर्स दिए गए हैं इनका एक बार पीछे से देखिए कितना प्रीमियमनेस दिया गया है, ठीक है। जो नया splendor xtec आया है जो अभी फ़िलहाल में LED DRL वाला, तो देख लीजिए ये 2.0 में भाई कितना प्रीमियमनेस दिया गया है। और इसके नीचे की भाई रबड़ देखिए ये भी चेंज कर दी गई है, एकदम बेहतरीन रबड़ दिया गया है नीचे। और पुरानी वाली में भाई बस सिंपल ऐसा ही रबड़ दिया गया था, तो ये काफ़ी अच्छा खासा भाई चेंज किया गया है इसमें। और भाई ऊपर से बॉडी लाइन तो चेंज है ही। और जो भाई और एक और जो मोटा मोटा चेंज किया गया है बाइक में, जो साफ आप अपनी खुली आंखों से देख सकते हो, वो भाई पीछे का टेल सेक्शन देख सकते हो आप, ठीक है। पुराने का टेल सेक्शन देख लीजिए नॉर्मली रहने वाला है, लेकिन जो नई वाले का splendor xtec version 2.0 है उसका भाई टेल सेक्शन देख लीजिए कितना बढ़िया तरीके से चेंज किया गया है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर कितना मस्त चेंज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये देख लीजिए यहाँ पे आपको हीरो का एच देखने को मिलेगा और प्रीमियमनेस में, ठीक है। अंदर LED नहीं है, बस हैलोजन बल्ब है, लेकिन पीछे का जो कवर है, ठीक है, वो काफ़ी प्रीमियमनेस किया गया है। पीछे का ये जो भाई नंबर प्लेट वाला है, इसे फिन बोल सकते हो, ये भी भाई काफ़ी अच्छा खासा चेंज किया गया है। अगर आप खोल देख लो, पुरानी वाली भाई नॉर्मल रहने वाली है बाबा आदम के ज़माने का, लेकिन हमारे पास ये पुरानी ही xtec है ब्लू वाली, ठीक है। splendor xtec version 2.0 नहीं है, लेकिन पीछे का भाई देखें तो रेयर सेक्शन पूरा चेंज किया गया है, टेली सेक्शन बहुत अच्छा लग रहा है। जो नई वाली बाइक है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। लेकिन जो और है इंडिकेटर्स की बात करें तो जो पुरानी splendor है भाई उसके जो भी splendor के इंडिकेटर्स अब तक चले आ रहे थे वही थे, लेकिन जो न्यू आई है वर्जन 2.0 xtec उसमें भाई इंडिकेटर्स चेंज किए गए हैं। इसमें भाई ये आपको इंडिकेटर पर पैशन वाले लगा दिए गए हैं, देख लीजिए। अब आप बताइए इंडिकेटर्स सूट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। दोनों बाइक्स में भाई अगर बात करें तो डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलेगी, ना ही आपको ABS कहीं देखने को मिलेगा। दोनों ही बाइक्स में आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम या एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम ये जो भी रहता है वो देखने। तो दोस्तों अगर आप ब्रेकिंग में बात करें तो भाई डिस्क ब्रेक दोनों में नहीं दिया गया है, सिर्फ ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा, ठीक है। कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम है, अगर आप फ्रंट ब्रेक दबाते हो, ठीक है, हैंड ब्रेक दबाते तो आगे वाला टायर ही रुकेगा, और अगर आप भाई पैर वाला ब्रेक दबाओगे तो दोनों टायर एक साथ जैम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये भाई दोनों बाइक्स में splendor plus xtec और splendor plus xtec version 2.0 में मोटे मोटे चेंजेस थे जो कि मैंने आपको सामने से दिखा दिए हैं, ठीक है। और अगर आपको इनका एग्जॉस्ट नोट सुनाए तो सबसे पहले आप एक बार देख लीजिए सुनकर एग्जॉस्ट नोट जो न्यू वाली बाइक आई है splendor xtec version 2.0। तो न्यू वाली बाइक का splendor xtec version 2.0 का भाई एग्जॉस्ट नोट काफ़ी सही दिया गया है। और वहीं अगर पुराने वाले का एग्जॉस्ट नोट सुने तो भाई आप एक बार चेंज बताइएगा कुछ है भी या नहीं है, ठीक है। तो सुन लीजिए एक बार। तो कुछ भाई मुझे तो कुछ ज़्यादा चेंजेस मालूम नहीं पड़ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आपको इनके भाई जो एग्जॉस्ट की बात करें तो कुछ ज़्यादा ख़ास इसमें चेंज नहीं किया गया है, ठीक है। जो पुराना वाला एग्जॉस्ट था वो थोड़ा शार्प था splendor xtec में, लेकिन पीछे वाला इसे देखिए पूरा गोल कर दिया गया है, ये एग्जॉस्ट में इसमें चेंजेस किया गया है, ठीक है। और अगर भाई एक और जो मोटा चेंज है उस मोटे चेंज की बात करें इसमें तो वो है इंजन कवर, इंजन कवर नहीं चेन कवर जो रहता है ये वाला, ठीक है। पुरानी वाली splendor xtec में ये मेटल का दिया गया था तो काफ़ी मजबूती साथ थी, विद पेंट फिनिशिंग किया गया है ग्लॉसी, ठीक है, पुरानी वाली में। लेकिन जो न्यू xtec है वर्जन 2.0 उसमें भाई ये फाइबर का बना हुआ दिया गया है, ठीक है, जो कि शायद एडवांटेज भी हो सकता है डिसएडवांटेज भी हो सकता है, क्योंकि भाई चेन मेटल में रहता तो चेन आवाज़ करती खट खट, और फाइबर में है तो आवाज़ इतना खास कर नहीं आने वाली है, ठीक है। तो ये मोटा मोटा चेंज किया गया है। और दोस्तों एक और चेंज किया गया है, जो पुरानी बाइक थी, ठीक है, उसके जो टायर आते थे भाई MRF CEAT tyres वगैरह ये दिए जाते थे, ठीक है, xtec में। लेकिन जो न्यू बाइक आई है splendor xtec version 2.0, ठीक है, इसके जो टायर्स हैं इनकी भाई ग्रिप में चेंज किया गया है। आप लोग देख सकते हैं इसकी ग्रिप भाई कितनी चेंज की हुई है, ठीक है। ये भी भाई काफ़ी अनोखा चेंज किया गया है। और अगर बात करें तो दोनों ही बाइक भाई आपको E20 में देखने को मिलेंगी, न्यू वाली भी और भाई पुरानी वाली भी, ठीक है। और टैंक की बात करें, टैंक कैपेसिटी साइज़ एकदम इक्वल रहने वाला है। ग्राफिक्स भाई 3D लोगो आपको देखने को मिलेगा, हीरो वगैरह, ठीक है। और अगर भाई आपको टैंक खोल कर दिखाएं तो एज it is पुराने xtec की तरह रहने वाला है। xtec 2.0 में खोल के भी आप देख लीजिए, अंदर भी एक ढक्कन रहता है, इसको खोल सकते हो। और बस ये दिया गया है इसके भाई पेट्रोल भरने के लिए टैंक के ढक्कन को या कवर को प्रोटेक्शन। तो कुछ ज़्यादा चेंज नहीं है, बस ग्राफिक्स वगैरह में ही चेंज हुआ है। इसके टैंक वैंक पर शाइनिंग्स भाई चेंज किए गए हैं और कलर्स वगैरह भाई हम इससे पिछले वीडियो में बता चुके हैं, पूरे 5 कलर्स अवेलेबल हैं इसके। आप भाई कोई भी कलर चेक कर सकते हो अपने नियरेस्ट शोरूम पर। और भाई अगर प्राइस रेंज की बात करें तो क्या है, splendor xtec वहीं आपको 96-98 हज़ार में मिलती है, वहीं से splendor xtec version 2.0 आपको इससे 3-4 हज़ार रुपये महंगी ही मिलेगी। यानी कि ऑन रोड आप पूरा ही अपना बजट मान के चलिए कि 1 लाख रुपए तक का हमको बजट रखना है, ठीक है। वैसे भाई 98,000 रुपये तक की भाई इसकी प्राइस रेंज बताई जा रही है, ठीक है। तो इतने तक की यह बाइक आपको पड़ जाएगी। दोस्तों मैंने आपको पूरी कोशिश करी है भाई, हमारे पास splendor xtec ये ब्लू वाली ही है, ठीक है। लेकिन जो न्यू वर्जन आया है splendor xtec version 2.0 वो भी भाई काफ़ी अच्छा है, ठीक है। दोनों का मैं भाई जो मोटे मोटे चेंजेस थे जो सामने से बॉडी लाइन में देखने को मिलते हैं वो मैंने आप लोगों को दिखा दिए हैं, ठीक है। इसके मीटर में कोई चेंज नहीं किया गया है, जो डिजिटल मीटर है एज it is वही सेम रहने वाला है, बस थोड़ा बॉडी लाइन चेंज किया गया है, थोड़ा नहीं भाई बहुत ज़्यादा कर दिया गया भाई। इसका headlight DRL भाई दोनों बाइक्स का देखिए भाई बिल्कुल ही लुक अलग है, दूसरी बाइक लग रही है, ठीक है, जो xtec 2.0 है ये तो काफ़ी ही चेंज किया गया है, ठीक है। तो जो मोटे मोटे चेंजेस थे जो एक आदमी भाई जाता है शोरूम पे मालूम करता है, ठीक है, जो वो सब दिखाई देते हैं, तो वो मैंने आप लोगों को भाई दिखा दिए हैं। अब आप लोग सजेस्ट कीजिए कि कौन सा मॉडल बढ़िया है, ये दोनों मॉडल बढ़िया हैं xtec या xtec 2.0, या फिर जो इनके बेसिस मॉडल रहने वाले हैं वो बढ़िया होते हैं, ठीक है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।